साथ्यों आश्कार बहुत स्वागत है हमारे इसे चैनल में दोस्तों इस वीडियो में लूसेट जेनरल साइंस के टप 100 जी के कोश्चन अंसर करेंगे और यह इस वीडियो का सेकेंड पार्ट है इसका फर्स पार्ट जो है अल्रेडी अप्लोड कर चुका हूं अगर आप उसक कर लिजिएगा तो चले दोस्तों वीडियो का स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह सभी एक चाल में रिपीट है क्वेट्ड कोश्चन से तो आप इस वीडियो को पुरे ध्यान से और लांस्ट तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर करें तो चले दोस्तों देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रस्ट है मनुस्य के रक्तचाप को किस धमने से मापा जाता है वो मापा जाता है दोस्तों ब्रैकियल धमने से नेस्ट कोश्चन है हास से गैस का रसाइनिक नाम क्या है दोस्तो हास से गैस का रसाइनिक नाम है नाइट्रस अक्साइड नेस्ट कोश्चन है कैलकुलस के अभिस्कारक है दोस्तो कैलकुलस के अभिस्कारक है आईजेक न्यूटर काफी महत्तपून कोशिन है दोस्तों नेस्ट है सकरकंध किसका रुपांतरण है नेक्त कोशिन है एक्ष के जिवानों किसे नष्ट कर देते हैं नेस्ट है अंगली के नाखोन में बिद्धेमान प्रोटीन है गुलोबिन नेस्ट कोस्टन है पक्षियों को उड़ने की परक्रिया क्या कहलाती है दोस्तों पक्षियों की उड़ने की परक्रिया जो है ब्रेलिंग कहलाती है नेस्ट कोश्चन है एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं दोस्तो एंजाइम के प्रोटीन भाग को एपो एंजाइम कहते हैं काफी महत्तपूर्ण है कोश्चन दोस्तो नेस्ट कोश्चन है किस हर्मोन को अपतकालेन हर्मोन कहते हैं वो कहते हैं दोस्तो एंड्रिली कर्फिर में कर्बो हाइड्रेट को पचाने के लिए कौन सा एंजाईम उतरता है वह है दोस्टो काफी है स्वासला के जरे किंद्रेट का विभगाजन क्या कहलाता थ दोस्तू केन움 का बीभाजन जो है केरियो कौईने सिस हमारे शरीर के किस अंग में एंटिबार्डिज बनते हैं दोस्तों टासलिन में जो हैं एंटिबार्डिज बनते हैं नेस्ट कोस्टन है आजजीवानगों की कोसिका भित्ती बनी होती है वो बनी होती है दोस्तों वसा और सेलिलोज की पलाजमा जिली किसकी बनी होती है दोस्तों पलाजमा जिली जो है लिपिड प्रोटीन की बनी होती है पोसिका भितिका प्रमुखाववय है दोस्तों पोसिका भितिका प्रमुखाववय की बात करें तो सेलिलोज है नेश्ट है जीन को बहने वाली आनुवानसी की काई क्या कहलाती है वो कहलाती है दोस्तों गुनसुत्र नेश्ट है नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक है दोस्तों नाइट्रोजन की बात करें तो ये जो है प्रोटीन का अनिवार्य घटक है नेश्ट है सिगरेट के पहले बरगी करन जो है न्यू लेंड ने करा था नेस्ट है बेसर कनवर्टर का उपयोग किसको प्राप्त करने में होता है दोस्तों बेसर कनवर्टर की बात करें तो कास्ट आयरन से स्टील में जो है कनवर्ट करने के लिए बेसर कनवर्टर का उपयोग किया जाता है नेस्ट लाल चीटियों में कौन सा अमल पढ़ जाता है दोस्तों लाल चीटियों में फार्मिक अमल पाए जाता है आसीसे के संचैन में किस अमल का प्रियोग होता है यह काफी महत्त पूर्पून जो है उदासीन होता है महासागर में डूभी होई बस्तों की इस्तिती जानने के लिए परयुक्ति अंत्र है हो है दोस्तो सोनार सेकेंड के लुलक की काल अधी होती है दोस्तो सेकेंड की लुलक की काल अधी होती है तो सेकेंड नेस्ट है वे पदार्थ जो चुमक से कम प्रतिकर्शित होते हैं क्या कहलाते हैं वो कहलाते हैं दोस्तो प्रति चुमक्या पदार्थ नेस्ट कोश्चन है बिधुत चुम्बकिया में क्रोड के रूप में इस्तिमाल होता है दोस्तो बिधुत चुम्बकिया में क्रोड के रूप में इस्तिमाल होता है मिरिदू लोहा का इसनेल का नियम संबंदित है दोस्तो इसनेल का नियम जो है प्रकास के अपरतन से संबंदित है नेश्ट है काच में किस रंग का अपरतनांग सबसे कम होता है वो हता है दोस्तो लाल रंग का काफी महत्यपूर्ण कोशन है दोस्तो नेश्ट है तारो का टिम्टी माने का कारण है दोस्तों तारो का टिम्टी माने का कारण है वायू मंडली अपॉर्टन धूप के चस्मे की पावर होती है दोस्तों धूप के चस्मे की पावर होती है जीरो डायप्टर मायोपिया का दूसरा नाम है दोस्तों मायोपिया का दूसरा नाम है निकट त्रिश्टी दोस्ट ने Q. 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 Q की काई है दोस्तों हड़ की बात करें तो यह अब रिती की मापनी काई है नेक्स्ट कोश्चन है आवर्त साड़नी का अभिस्कार किया गया दोस्तों आवर्त साड़नी की बात करें तो यह मेंडलिफ के द्वारा जो है अभिस्कार किया गया नेक्स्ट कोश्चन है टर्याएसी के अभी कारत कौन थे थे दोस्तो निकोला टिसला काफे महत्तवप talkin' है कुर्टों और लास्ट कुर्चेण है जैं़ की घते की अभिब्यक्ति होती है क्लिश्चन को सब्सक्राइब करें बेल ड्माय, ठैक्स पर वाची